Thurstone group factor theory, इसे प्रपोज किया था लुइस लियोन थर्स्टन ने और ये थ्योरी स्पेयरमैन थ्योरी और थॉर्नडाइक थ्योरी के बीच की थ्योरी है। इनका मानना था कि जो मेंटल एबिलिटी है, यानी जो इंटेलिजेंस है, उसको परफॉर्म करने के लिए एक क्लस्टर ऑफ एबिलिटीज़ की ज़रूरत पड़ती है। और ये जो क्लस्टर ऑफ एबिलिटीज़ होती हैं, ये क्लस्टर ऑफ एबिलिटीज़ डिपेंडेंट होती हैं सात प्राइमरी फैक्टर्स पर। और ये प्राइमरी फैक्टर्स होती हैं verbal, number, spatial, word frequency, reasoning, memory, perception. ये सारे जो फैक्टर्स हैं, सातों फैक्टर्स वो एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होती हैं। पर अगर कोई पर्टिकुलर काम करते वक्त, यानी कोई मल्टीपल काम करते वक्त हम सिमिलर प्राइमरी फैक्टर का यूज़ कर रहे हैं, तो वो जो स्किल्स, वो जो मल्टीपल काम है, वो काम साइकोलॉजिकली और फंक्शनली सिमिलर होंगे, ये उनका मानना था। और जो सेवन प्राइमरी फैक्टर्स हैं वो वर्बल होती हैं। एक तो होता है वर्ड्स को डील करना, वर्बल, नंबर्स को डील करना, नंबर फैक्टर, स्पेशल सिंबल्स को डील करना, वर्ड फ्रीक्वेंसी यानी वर्ड्स को मैनिपुलेट कर पाना, वो वर्ड फ्रीक्वेंसी होती है, रीजनिंग होता है, रीजनिंग स्किल्स, मेमोरी होता है याद करना, परसेप्चुअल यानी किसी चीज़ को एनालाइज करके उसे चेंज करके उसको रिपीटेडली यूज़ कर पाना, उसे परसेप्चुअल कहा जाता है। और ये जो सातों फैक्टर्स होती हैं वो इंडिपेंडेंट होती हैं, पर ये काम करने के लिए इन फैक्टर्स की ज़रूरत पड़ती है। और जब ये फैक्टर, एक पर्टिकुलर फैक्टर किसी चार पांच काम के लिए ज़रूरत पड़ती है, वो जो चार पांच काम होते हैं वो साइकोलॉजिकली और फंक्शनली सिमिलर होते हैं। ये थॉर्नडाइक ग्रुप फैक्टर थ्योरी है।